नमस्कार, वेलकम टू माय चैनल. मैं हूं मनीषा। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपके लिए कुछ विशेष उपाय लेकर आए हैं। जैसे कि आप सभी के बहुत सारे कमेंट आए थे कि हमें व्यापार में वृद्धि हो, ऐसा कोई उपाय बताएं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो आप यदि अपने बर्थ चार्ट के अनुसार कोई व्यवसाय करते हैं तो आपको उसमें लाभ होना ही होना है। यदि आप अपने कुंडली का आकलन किसी योग्य विद्वान पंडित से कराकर और पूछकर उससे संबंधित व्यवसाय करेंगे तो आपके लिए काफी हितकर होगा। आप सही दिशा में, कहते हैं ना, एक पुरानी कहावत है कि हवा का बहाव यानी कि हवा का झोंका जिस तरफ हो, यदि हम उस तरफ दौड़ लगाते हैं तो हमें कम प्रयास करना हो पड़ता है और हम अपने जो है सही दिशा में बढ़ते हैं। और यदि हम अपोजिट दिशा में यानी कि हवा का बहाव अलग है और हम अलग दिशा में प्रयास कर रहे हैं तो हमें बहुत ज्यादा मेहनत भी करनी पड़ती है और हमें सफलता मिलने के बहुत कम चांस होते हैं। तो ये आप जरूर ध्यान में रखें। तो आप सभी के बहुत सारे कमेंट थे, तो मैं अपनी डायरी आज निकाल चुकी हूँ। जैसे मैंने आपको बताया है कि पहले के जितने भी टेलीविजन पे योग्य विद्वान जो है गुरुजन आते थे तो मैं हमेशा वॉच करती थी और सभी के इन डायरी में हमने सभी के उपाय वगैरह जो भी वो बताते थे मैंने नोट करके रखा हुआ है और उसमें से कुछ एक उपाय समय समय पर हम आपको देते रहते हैं। तो आज मैंने ये डायरी खोली है अपनी बहनों के लिए और उसमें से कुछ एक उपाय हम आपको देंगे और आप उसे करें और हमें पूरी उम्मीद है कि आपको लाभ होंगे। जैसे कि मैं अक्सर बताती हूँ कि मैं अपने अनुभव पर, मैं अपने जो हम सीखते हैं, समझते हैं, उसी के अनुसार आपके लिए हम वीडियो लेकर आते हैं। लेकिन ये जो व्यवसाय वाला उपाय है मैंने बहुत कम लोगों को बताया है और आप लोग करिए, इसमें बहुत ज्यादा आपका समय और धन नहीं खर्च होगा और हमें कमेंट करके बताइएगा कि आपको लाभ हुआ कि नहीं। तो चलिए देर ना करते अपने वीडियो की शुरुआत करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले तो आप सभी को नए वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। वर्ष 2022 आपके लिए बहुत ही शुभता भरा हो, आपकी सभी मनोकामनाएं पूर्ण हो, ऐसी मेरी शुभकामना हो। दोस्तों, क्योंकि देखिए अभी 2020 हम लोगों के लिए बहुत अच्छा नहीं गया है और बहुत ज्यादा दुखद था, तो अब हमें इसके बारे में नहीं सोचना है। जो बीत गया सो बीत गया, जो आने वाला है उसका हम स्वागत करेंगे और पूरे लगन से, पूरे शिद्दत से हम प्रयास करेंगे आगे बढ़ने के लिए। तो अभी बहुत सारी बहनों ने हमें बता लिखा था कि हमें पार्लर का व्यवसाय हमारा अच्छा चल जाए, इसके लिए हमें कोई उपाय बताएं। तो सबसे पहले तो हम उन्हीं के लिए उपाय बताएंगे और आप इसे करिएगा। तो जो भी व्यवसाय सौंदर्य से जुड़ा होता है, सुंदरता से जुड़ा होता है, चाहे आप कॉस्मेटिक का सामान बेच रहे हैं या फिर आप अपने जो जैसे कि पार्लर का काम कर रहे हैं, तो आप अपने पार्लर में एक भगवान शिव की प्रतिमा लगाएं। भगवान भोलेनाथ।
सबका मनोकामना पूर्ण करते हैं और हम उनके प्रति आस्था यदि रखते हैं तो आप ये कार्य करें। भगवान शिव की प्रतिमा आप लगाएं और उन्हें सफेद पुष्पों की माला प्रतिदिन अर्पित करें। जब भी आप अपने पार्लर को खोलें तो वहां की साफ सफाई करें, वहां पर धूप दीप जलाएं, कपूर जरूर जलाएं जिससे कि नकारात्मक ऊर्जा का विनाश हो। कपूर आप अपने घर में और अपने दुकान में कहीं भी व्यवसाय कर रहे हैं तो कपूर का आरती, कपूर को आप लगा के पूरे घर में जरूर दिखाया करें। इससे जो कि जो भी वहां की निगेटिविटी होती है वो दूर होगी। और जो भगवान शिव की प्रतिमा है वहां पर सफेद चीजों का भोग लगाएं। भगवान शिव के पूजन में सफेद चीजों का प्रयोग अक्सर किया जाता है। और एक माला ओम नमः शिवाय का आप जप करते रहें। आप बैठकर नहीं जप करते हैं तो जैसे ही आप दुकान खोलते हैं भगवान शिव की प्रतिमा पर पूजा हार चढ़ाकर आप नमः शिवाय नमः शिवाय बोलते हुए अपने कार्य को भी आप व्यवस्थित कर सकते हैं। इस तरह से भी करें और जब भी अवसर मिले तो आप बैठकर ध्यान भी पूजा भी करें। तो ये कार्य आप करना प्रारंभ करें, आप देखें आपको बहुत लाभ मिलने लगेगा। लेकिन एक चीज बातों का ध्यान रखें कि जो भी आप धन संचय करते हैं, यानी कि जो आपका धन आता है उसे आप पश्चिम दिशा में रखना शुरू कर दें। पश्चिम दिशा जैसे कि ईस्ट और वेस्ट, वेस्ट साइड में आप एक छोटा सा कोई डिब्बा ले लें, कुछ भी मतलब जैसे भी है आप वहां पे कुछ धन रखना शुरू कर दें। देखें कि आपका कस्टमर जो है आना शुरू हो जाएंगे और अपने कार्य को आप अच्छी तरीके से कर पाएंगी। लेकिन उसको करने से पहले आप उसमें पूरी तरह से शिक्षा अर्जित कर लें, यानी कि आपको पूरा ज्ञान होना चाहिए। आप काम अच्छा करेंगे तो लोग आपको पूछ पूछ कर आएंगे। आपने देखा होगा कि बहुत सारी ऐसी दुकानें हैं कि बिल्कुल किनारे पे हैं, गली में है, लास्ट में है, लेकिन वहां का जो काम होता है, वहां की जो चीजें होती हैं, इतनी लोगों को पसंद होती हैं कि लोग लाइन लगाकर उस चीज को परचेज करते हैं और उसके बगल वाले दुकान पे ही बिल्कुल भीड़ नहीं होती है। तो ये भी बहुत मायने रखता है कि आप काम कैसा करते हैं। अगर आपके काम में ईमानदारी और अच्छाई है तो जरूर आपके पास लोग आएंगे। तो ये आप ध्यान रखें। अगला बहुत सारे लोगों का सवाल था कि हम कपड़े का व्यवसाय करते हैं, यानी कि वस्त्र से संबंधित, चाहे आप रेडीमेड वस्त्र बेच रहे हो या फिर आप कपड़ों की दुकान हो या साड़ियों की दुकान हो, किसी भी तरह कपड़े का यदि व्यवसाय करते हैं तो आप किस तरह के प्रतिमा लगाएं, किस तरह के देवी देवताओं को वहां पर आप विराजमान करें कि आपके व्यवसाय में लाभ हो। दोस्तों, कपड़े का संबंध सीधा शुक्र ग्रह से होता है और शुक्र ग्रह से की जो अधिष्ठात्री देवी हैं वो माँ लक्ष्मी है, तो आप माता लक्ष्मी की एक प्रतिमा जरूर लगाएं और माँ लक्ष्मी की बैठी हुई प्रतिमा हो तो ज्यादा अच्छी है और वहां पर उनके हाथों से धन की वर्षा होती हो, ऐसी प्रतिमा आप माता लक्ष्मी की लगाएं और माँ लक्ष्मी की पूजा करके ही आप अपने दुकान की शुरुआत करें। जाहिर सी बात है सभी लोग ऐसा करते ही हैं, इसमें बताने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन माँ लक्ष्मी को आप वस्त्र जरूर पहनाएं, ऊपर से एक चुन्नी लाल रंग की आप उन्हें भेंट में रखें, जैसे कि हम दीपावली पे करते हैं। और साथ ही आप माता लक्ष्मी को मीठे चीजों का भोग लगाना ना भूलें। और शुक्रवार के दिन आप गाय को एक अनार जो होता है फल, उसे आप गाय को खिलाना प्रारंभ कर दें। देखें कि आपका जो ये कपड़े का व्यवसाय है बहुत अच्छे तरीके से चलेगा और आपका जो धन है वो भी संचय होने लगेगा। तो ये आप करें, आपके लिए काफी हितकर होगा। अगला उपाय हम बात करते हैं कि जो लोग शनि ग्रह से संबंधित उपाय करते हैं या फिर आप जो है कोई खाने पीने का व्यवसाय करते हैं, जैसे कि आप भोजन पकाते हैं, टिफिन का काम है आपका और आप खाना पकाते हैं, टिफिन घर घर में देते हैं, ये भी बहुत मेहनत का कार्य होता है दोस्तों। और अभी लॉकडाउन के चलते बहुत सारे लोगों का ये व्यवसाय कम हो चुका है क्योंकि लॉकडाउन में सब अपने घरों पर चले गए थे, तो ये कैसे होगा? तो उनके लिए है आप हनुमान जी की प्रतिमा आप अपने जो भी व्यवसाय आप जहां पर करते हैं वहां पर लगाएं। कहते हैं कि खाने पीने से संबंधित चीजों को ज्यादातर हनुमान जी ही रक्षा करते हैं और हनुमान जी की कृपा से वो व्यवसाय चलता है। तो एक हनुमान जी की प्रतिमा लगाएं और उन्हें गुड़ का भोग लगाएं। गुड़ जो है आप लगाएं और पहला प्रसाद आप स्वयं खाएं, बाकी बालकों में आप बांट दें। जो भी बालक आपको मिलते हैं आप बांट सकते हैं, या फिर आप मंगलवार के दिन हनुमान जी के मंदिर जा सकते हैं, वहां पर मीठी बूंदी का प्रसाद आप चढ़ा सकते हैं। बूंदी का प्रसाद यानी कि जो बूंदी के लड्डू होते हैं वो हमारे नौ ग्रहों को बैलेंस करते हैं। आप एक बार ध्यान से सोचें कि एक लड्डू बनाने में कितने चीजों की आवश्यकता होती है, तो उतने ग्रह हमारे बैलेंस होते हैं। इसीलिए ज्यादातर आपने देखा होगा कि किसी भी देवी देवता के पूजन में हम लड्डुओं का भोग लगाते हैं, तो उससे हमें बहुत लाभ मिलता है। तो आप हर मंगलवार मंदिर जाएं हनुमान जी के और वहां पर बूंदी का प्रसाद भोग लगाएं और बालकों को बांटें और अपने जो भी व्यवसाय है वहां पर हनुमान जी का चित्र लगा के गुड़ का ही भोग आप लगा लें और पहले प्रसाद आप स्वयं ग्रहण करें और उसके बाद सभी को बांटें। ऐसा आप मंदिर में भी करें कि पहला जब प्रसाद हो तो स्वयं पहले खाएं और उसके बाद सबको आप बांट दें। देखें आपको बहुत लाभ मिलने वाला है।
तो अब ये तो हो गई कि जो पर्टिकुलर ये ये लोग व्यवसाय करते हैं उनके लिए। अब मान लीजिए आप किसी चीज का व्यवसाय कर रहे हैं और उनमें आप लाभ लेना चाहते हैं, बहुत सारा व्यवसाय होता है, अब हमें नहीं मालूम है कि आपको कैसे ये आपका व्यवसाय क्या है, तो उनके लिए है आप भगवान गणेश को स्थापित करें। वैसे तो ज्यादातर सभी अपने घर में या फिर दुकान में लक्ष्मी गणेश की प्रतिमा रखते हैं जो कि दीपावली पे रखी जाती है। तो आपने यदि पहले से रखा है तो बहुत अच्छी बात है। भगवान गणेश को आप दूर्वा घास चढ़ाएं, ठीक है। दूर्वा घास भगवान गणेश को बहुत प्रिय भी होता है और भगवान गणेश को दूर्वा आप सिर पे चढ़ाएं। ये हमने डिटेल में वीडियो आपको अलग से दी है कि व्यापार में वृद्धि चाहते हैं तो आप ये जो है भगवान गणेश का पूजना इस तरह से करें, लेकिन आपने वो नहीं देखा है तो आप 27 दूर्वा ले लें। 27 दूर्वा की घास अंकुरित होती, 3 अंकुर निकले होते हैं, वो आप लें और उसकी एक माला बना लें। 27 अगर अलग-अलग एक बंच बना के लगा सके तो अच्छी बात है, वरना एक-एक करके आप 27 दूर्वा घास की एक माला तैयार करें और उसे भगवान गणेश को समर्पित करें। भगवान गणेश को मीठी चीजों का भोग आप लगाएं। अगर मीठी चीजों में आपको तिल का लड्डू मिल जाता है जो कि सर्दियों में खाया जाता है तो बहुत अच्छी बात है, तिल के लड्डुओं का भोग आप लगा सकते हैं, धूप दीप दिखा सकते हैं। और इस तरह से 27 दिन लगातार आपको करना है और यह उपाय बुधवार के दिन आपसे करें, क्योंकि देखिए भगवान गणेश को जो दूर्वा हम चढ़ाएंगे वो बुध ग्रह से संबंध रखती है और बुध ग्रह हमारे नौकरी व्यापार के लिए बहुत ही उत्तम माना जाता है। तो आप अपने बुध को बलि रखें और ये उपाय करें। और 27 दिनों का अर्थ होता है कि हम 27 नक्षत्रों को अपने फेवर में करते हैं। देखिए अब हमें तो नहीं मालूम है ना कि आपका बर्थ किस नक्षत्र में हुआ है, आपका बर्थ चार्ट कहाँ पे कौन सा ग्रह किस भाव में है, ये सभी चीजें नहीं नॉलेज में है, तो ऐसे में उपाय बताना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। और अब व्यवसाय भी यदि आप अपने बर्थ चार्ट के अनुसार करते हैं तो आपको अधिक लाभ मिलने वाला होता है। तो इसी के कारण आप 27 दिनों तक ये दुर्वा घास का उपाय करें और मीठी चीजों का भोग जरूर लगाएं। यदि भोग में लड्डुओं का भोग, तिल के लड्डुओं का भोग लगाते हैं तो बहुत अच्छा है। और ये प्रसाद आप सभी को बांटें, किसी को भी बांट सकते हैं, ऐसा नहीं यदि आपको कोई नहीं मिलता है तो आप मंदिर में भी पंडित जी को देकर आ सकते हैं। ऐसा यदि आप करते हैं पूरे शिद्दत से तो आपको बहुत लाभ होता है। आपका व्यापार, आपका जो भी आप जो है नौकरी भी यदि चाहते हैं तो भी आप ये कर सकते हैं। बहुत सारे लोगों का प्रश्न था कि हमें नौकरी के लिए कोई उपाय बताएं, तो ये उपाय है, आप ये कर सकते हैं। यदि आपको इस वीडियो में नहीं समझ में आता है तो हम लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप वो हमारी वीडियो देख सकते हैं। हमने प्रैक्टिकली आपको बताया है करके कि कैसे हमें दुर्वा घास लेनी है और कैसे उसका एक बंच तैयार करना है, कैसे भगवान गणेश को चढ़ाना है।
तो दोस्तों, हमें उम्मीद है कि आपके लिए ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होगी और आप प्लीज़ इसे शिद्दत से करें और इसका लाभ देखें और नया साल अपने जीवन में खुशियां लेकर आएं। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। यदि हमारी वीडियो आपको हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अपने फैमिली फ्रेंडों में शेयर करिएगा। मिलते हैं एक नई जानकारी के साथ नई वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखें। जय माता दी।